हेलो बच्चों, आप सभी का Super Concept Classes में स्वागत है और आप लोगों के रिजल्ट को लेकर एक बहुत बड़ी अपडेट सामने आ रही है जो इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करो और अगर आप लोग हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को Subscribe करने के साथ साथ बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए। देखिए आज का जो हमारा ये अपडेट है, इस अपडेट में साफ साफ बोला गया है कि आप लोगों का रिजल्ट कब तक आएगा, किस प्रकार से आप लोगों का कॉपी का चेकिंग होगा, ए टू जेड यहाँ पर दिया गया है जो यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप लोग वीडियो को पूरा देखना और वीडियो को जितना हो सके अधिक से अधिक शेयर कर देना। देखो यहाँ पर मैं आपको एक एक करके समझाता हूँ, आप लोग यहाँ पर एक एक करके समझिए। देखिए अगर हम लोग बात करें Jac Board Result 2024 का, जो कि हमारा पेपर में जो अपडेट आया हुआ है, ठीक है, और ये विशेष करके हमारा क्लास टेंथ और क्लास ट्वेल्थ का अपडेट है। क्लास टेंथ और ये क्लास ट्वेल्थ का हमारा अपडेट है। देखिए यहाँ पर बोला गया है कि कॉपी का जो आप लोगों का चेकिंग है, कल से आप लोगों का कॉपी का चेकिंग शुरू हो जाएगा। देखो कॉपी का चेकिंग आप लोगों का कल से शुरू होगा और एक दिन में बोला जा रहा है कि 50 कॉपी का ही चेकिंग होगा। एक दिन में कितने कॉपी का चेकिंग होगा? तो 50 कॉपी का ही चेकिंग होगा। और जो चेक करने वाले जो भी टीचर्स रहेंगे, मतलब साफ साफ बोला गया कि ये मोबाइल नहीं ले जा सकते हैं, मोबाइल नहीं ले जा पाएंगे। तो आपका कल से कॉपी का चेकिंग शुरू हो रहा है, एक दिन में 50 कॉपी का चेकिंग होगा। अगर हम लोग बात करें रिजल्ट का, अगर हम लोग बात करें रिजल्ट का, तो आप लोगों का जो रिजल्ट है मई के लास्ट तक आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। जैसे अभी आपका मार्च चल रहा है, मार्च के बाद आपका अप्रैल और अप्रैल के बाद आपका मई, तो मई के लास्ट तक आप लोगों का रिजल्ट आ जाएगा, जो कि इस अपडेट में साफ साफ बोला गया है। देखो यहाँ पर मैं आपको बता देता हूँ कि अपडेट में क्या दिया गया है, आप लोग देख लीजिए, अच्छे तरीके से जान लीजिए। देखिए यहाँ पर साफ साफ बोला गया है इस अपडेट में कि मई अंत तक जारी होगा रिजल्ट, यानी कि मई के लास्ट तक आप लोगों का रिजल्ट जारी हो जाएगा। उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन इस माह अंत तक पूरा करने को कहा गया है। रिजल्ट मई अंत तक जारी होने की संभावना है। मैट्रिक की परीक्षा में इस वर्ष लगभग 8 लाख परीक्षार्थी शामिल हुए थे। मैट्रिक और इंटर साइंस और कॉमर्स का रिजल्ट पहले जारी होने की संभावना है। हमेशा ऐसे ही होता है। कैसे होता है देखो, सबसे पहले क्लास टेंथ का रिजल्ट, ठीक है, क्लास टेंथ का रिजल्ट, और क्लास ट्वेल्थ में सबसे पहले साइंस और कॉमर्स का रिजल्ट जारी होता है। सबसे पहले साइंस और कॉमर्स का रिजल्ट जारी होता है, उसके बाद हमारा आर्ट्स का रिजल्ट जारी होता है, क्योंकि आर्ट्स में मैक्सिमम स्टूडेंट्स होते हैं। अगर Jac Board का अगर बात करा जाए तो आर्ट्स में मैक्सिमम स्टूडेंट्स होते हैं, इसलिए आर्ट्स का रिजल्ट थोड़ा लेट से आएगा। सबसे पहले क्लास टेंथ का रिजल्ट और क्लास ट्वेल्थ साइंस स्ट्रीम और कॉमर्स स्ट्रीम का हमारा रिजल्ट आएगा, इस प्रकार से बोला गया है। आगे यहाँ पर है कि एक परीक्षक को एक दिन में 50 उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन करने को कहा गया है। केंद्रों पर मोबाइल के इस्तेमाल पर रोक, मतलब वहां पर मोबाइल वगैरह का यूज नहीं किया जा सकता है। आगे देखो जो यहाँ पर कंप्लीट अपडेट है, साफ साफ बोला गया कि मैट्रिक और इंटर की कॉपियों की जांच कल से, कल से आप लोगों का कॉपी का चेकिंग यहाँ पर शुरू होगा। देखो इसमें बोला गया कि राज्य में मैट्रिक और इंटर की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन 9 मार्च से शुरू होगा। देखो साफ साफ बोला गया है कि कॉपी का जो आप लोगों का चेकिंग है 9 मार्च से आप लोगों का कॉपी का चेकिंग शुरू होने वाला है। आज आपका 8 मार्च है, कल आप लोगों का 9 तारीख है, कल से आप लोगों का कॉपी का चेकिंग शुरू होगा।
फिर इसमें आगे है कि राज्य में सड़सठ केंद्रों पर कॉपियों की जांच होगी। मैट्रिक की कॉपियों की जांच के लिए छत्तीस व इंटर के लिए इकतीस केंद्र बनाए गए हैं। मूल्यांकन को लेकर जैक कार्यालय में सभी क्षेत्रीय शिक्षा संयुक्त उप निदेशक संबंधित जिला के जिला शिक्षा पदाधिकारी उप केंद्र निदेशक की बैठक हुई। बैठक में जैक अध्यक्ष डॉक्टर अनिल कुमार महतो, उपाध्यक्ष डॉक्टर विनोद सिंह और सचिव एस डी तिग्गा समेत अन्य पदाधिकारी शामिल हुए। बैठक में परीक्षकों को एक दिन में 50 उत्तर उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन करने का निर्देश दिया गया है। मूल्यांकन केंद्र में बाहरी और अनाधिकृत व्यक्ति का प्रवेश वर्जित रहेगा। मूल्यांकन कार्य सुबह नौ से शाम पाँच बजे तक होगा। देखो सुबह नौ बजे से लेकर शाम पाँच बजे तक यहाँ पर कॉपी का चेकिंग होगा और पर डे यहाँ पर पचास कॉपी का ही चेकिंग होगा, जो कि इस अपडेट में साफ साफ हमारा बोला गया है। आगे देखो, आगे है कि परीक्षक को निर्धारित समय से पंद्रह मिनट पूर्व केंद्र पर पहुंचने का निर्देश दिया गया है। मूल्यांकन केंद्रों में केंद्र निदेशक को छोड़कर कोई भी परीक्षक या कर्मी मोबाइल फोन का उपयोग नहीं करेंगे। मूल्यांकन केंद्रों को ऐसे उत्तर पुस्तिका का पैकेट वापस करने को कहा गया है जिसका आवंटन संबंधित केंद्र को नहीं किया गया है। आगे यहाँ पर बोला गया है कि प्रधान परीक्षक करेंगे दस फीसदी कॉपियों की जांच। जो प्रधान परीक्षक जो होंगे, जो मैन होंगे, वे टेन परसेंट कॉपी का चेक यहाँ पर करने वाले हैं। सब परीक्षक द्वारा जांची गई कॉपियों में से दस फीसदी कॉपियों का मूल्यांकन प्रधान परीक्षक करेंगे। एक्चुअल में देखो भाई होता क्या है, जो टॉपर्स होते हैं ना, समझो कि टॉपर्स का कॉपी का चेकिंग दोबारा से होता है। जैसे मतलब एक बार जैसे किन्हीं का भी मतलब नंबर अच्छा खासा आ गया, जैसे टॉपर्स के कैटेगरी में जैसे आ जाते हैं, तो फिर टीचर्स लोग जो होते हैं उनका कॉपी एक बार फिर से मतलब देखते हैं क्या लिखे हैं क्या नहीं, मतलब फिर से उनका कॉपी और एक बार समझो चेक होता है, तो समझो कि वही वाला चेक यहाँ पर फिर से होने वाला है। ओएमआर सीट आधारित मार्क्स फाइल, इस वर्ष से मार्क्स फाइल के प्रारूप में बदलाव किया गया है। मार्क्स फाइल ओएमआर सीट आधारित होगी। उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन के क्रम में व्यापक स्तर पर सामान्य सामान्य उत्तर या एक ही स्रोत से नकल किए जाने के अधिक मामले एक साथ सामने आने पर इसकी जानकारी जैक को देने को कहा गया है। ठीक है, तो खैर छोड़ो, ये कोई मतलब ऐसा नहीं रहा, मतलब बस आप लोग ये चीज़ जानो, आप लोग ये चीज़ जानो कि यहाँ पर आप लोगों का जो रिजल्ट है, आप लोगों का जो रिजल्ट है मई के लास्ट तक आप लोगों का रिजल्ट आने वाला है। कल से कॉपी चेकिंग होगा, यानी कल आपका नौ मार्च है, नौ मार्च से यहाँ पर कॉपी का चेकिंग शुरू होने वाला है। एक दिन में पचास कॉपी का चेकिंग होगा और जैसे भी कुछ भी अपडेट आएगा मैं आपको आगे इन्फॉर्म करूंगा। और आगे का अगर आप लोग तैयारी करना चाहते हैं तो भाई आप लोग हमारे चैनल के साथ बने रहो। तो ये रहा हमारा आज का प्यारा सा सुंदर सा वीडियो। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो, जितना हो सके वीडियो को शेयर करो। तो हम लोग मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।